सो ये व्हाट्सअप गाइज, लेके आ चुका हूं आप लोगों को solution create and manage Bigtable instance challenge lab का। ठीक है, बहुत सारी रिक्वेस्ट आई थी, इसको भी कंप्लीट करते हैं फटाफट आज। तो करना क्या है, डिस्क्रिप्शन में गेटअप कमांड की लिंक मिली होगी, कमांड को एक्सेस कर लेना। देन पासवर्ड को कॉपी करके कंसोल को इनकॉग्निटो मोड में ओपन कर लेना। कुछ इस तरीके से कंसोल ओपन होगा। यहाँ पे आके देन आपको इस वाला आइकन पे क्लिक करके अपने क्लाउड शेल को ओपन कर लेना है। ठीक है, जैसे ही ओपन होगा कुछ इस टाइप का क्लाउड शेल ओपन हो जाएगा। देन आ जाना अगेन आपको बैक, बैक आके सीधे टास्क वन पे क्लिक करना है, नीचे स्क्रॉल करना है, नीचे स्क्रॉल करना है और यहाँ पे आके आपको आपका जोन दिख रहा होगा, उसको कॉपी कर लेना है। कॉपी करके अगेन जहाँ पे भी आपने मेरी कमांड को स्टोर कर रखा है कर लेना, पेस्ट करना उसको यहाँ पे, देन इसको यहाँ पे पेस्ट करना। बस सी हो तो ए या बी कर देना, ए हो तो बी या सी कर देना, और अगर डी हो तो सी ए बी कुछ भी कर सकते हो, और बस उससे अपोजिट करना। तो मैं इधर कर देता हूँ बी। ठीक है, अब करना क्या है, इस पूरी चीज़ को कॉपी कर लेना है हमें, और जहां तक मैं कॉपी कर रहा हूँ वहां तक ही करना। ठीक है, कुछ इस तरीके से यहाँ तक आपको कॉपी कर लेना है। देन अगेन आ जाना है आपको यहाँ पे, पेस्ट करना है, एंटर दबाना है, इसको हो जाने देना एग्जीक्यूट, ऑथोराइज करने का आएगा कर देना। लेगा बहुत सारा टाइम ये एग्जीक्यूट होने में, तो आपको थोड़ा वेट तो करना है यहाँ पे। ठीक है, जब तक ये हो रहा है तब तक आप सर्च बार में सर्च करो जॉब्स। ठीक है, जॉब सर्च करो एंड यहाँ पे आपको डेटा फ्लो जॉब्स दिख रही होगी, उस पर टैप कर देना। ठीक है, ये ऑल ऑलरेडी पीछे के पीछे ओपन हो जाएगा, तो एक बार इसको ओपन हो जाने देना। जैसे ही एग्जीक्यूट होता है मैं आपको आगे वीडियो में मिलता हूँ। सो यार इसने एग्जीक्यूट होने में लिए आठ मिनट। ठीक है, जॉब्स वाला पेज हमने ऑलरेडी ओपन करा है, इसको अब अगर आप रिफ्रेश करोगे यहाँ से तो आपको अपडेट मिलेगा। देखो ये जो है ये सक्सीड हो चुका है और ये रनिंग में। अब मान लो इन दोनों में से आपका अगर एक भी फेल हो जाता है, ठीक है, इन दोनों में से अगर एक भी फेल हो जाता है तो जो फेल हुआ है उस पर आपको टैप करना है। ठीक है, कुछ इस तरीके से टैप करना है एंड ये सपोज मैंने टैप कर दिया एंड यहाँ पे आके देन आपको जो है कुछ इस तरीके का जो है आपके सामने पेज ओपन होगा जहाँ पे आपके जॉब्स की सारी डिटेल्स रहने वाली है। यहाँ पे आपको जो है क्लोन का ऑप्शन दिखेगा। ठीक है, क्लोन पे टैप करना है, बाकी सारी चीजें जो भी होगी इस जॉब के अंदर सब ऐसी ऐसी छोड़ देना और वापस से रन जॉब पे क्लिक कर देना है अगर आपका जो है फेल होता है तो। ठीक है, जिनका पास हो गया उनको कुछ नहीं करना है। अगेन आ जाना है आपको बैक। ठीक है, एंड चेक माई प्रोग्रेस पे क्लिक करना स्टार्ट कर लो फटाफट एंड चेक करो कि आपका टास्क कंप्लीट हो रहा है। तो हम चेक कर लेते हैं क्या ये वाला टास्क हमारा कंप्लीट हो रहा है। सो, देख लेते हैं एंड या ये वाला टास्क कंप्लीटेड। नीचे स्क्रॉल करते हैं एंड चेक माई प्रोग्रेस पे क्लिक करते हैं, ये वाला टास्क भी हमारा कंप्लीट हो जाएगा बिना किसी इशू के। ठीक है, एंड या कंप्लीटेड। और नीचे स्क्रॉल करते हैं टास्क थ्री पे चेक माई प्रोग्रेस पे क्लिक करते हैं क्या ये वाला टास्क हमारा कंप्लीट हो रहा है एंड या कंप्लीटेड। टास्क फोर पे क्लिक करता हूँ, मतलब टास्क थ्री के सब पार्ट पे क्लिक करता हूँ, तो ये मैंने चेक माई प्रोग्रेस पे क्लिक कर दिया है एंड ये भी एग्जीक्यूट हो जाएगा फटाफट। तो यार कंप्लीटेड। टास्क फोर पे चेक माई प्रोग्रेस पे क्लिक करता हूँ एंड ये वाला जो टास्क है ये भी आपका कंप्लीट हो जाएगा बिना किसी इशू के। ठीक है, आपको इश्यूज देखने को नहीं मिलेंगे। अब लास्ट टास्क के लिए करना क्या है, अगेन आ जाना है आपको बैक, बैक आके रिमेनिंग ये दोनों कमांड्स को कॉपी कर लेना एंड इधर आ जाना एंड पेस्ट करके एंटर दबा देना। ठीक है, एंड यहाँ से भी आप बैक आ जाना। अब इसको हो जाने दो एग्जीक्यूट, ज़्यादा टाइम नहीं लेगी एग्जीक्यूट होने में।
जैसे ही एग्जीक्यूट हो जाएगी हमारा जो लैब है वो कंप्लीट हो जाएगा। बैक आओ, चेक माई प्रोग्रेस पे क्लिक करो, ये वाला जो टास्क है ये भी कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। आप सभी लोगों का अपडेट होने में टाइम लगाता है बेसिकली, क्योंकि ये जो है डिलीशन का टास्क है, तो धीरे धीरे अपडेट होगा। यहाँ पे अपडेट हो चुका है, यहाँ पे भी अब पॉइंट्स अपडेट नहीं हुए आपके, चेक माई प्रोग्रेस पे क्लिक कर दो, यहाँ पे भी अपडेट हो जाएंगे, आपको देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। एंड हाँ, थोड़ी देर में यहाँ पे भी अपडेट हो जाएंगे। तो आई होप यहाँ पे वीडियो अच्छी लगेगी, वीडियो को लाइक कर देना या चैनल को सब्सक्राइब कर देना। See you next video, till then take care, good bye.